जय हिंद दोस्तों, welcome to new episode of Singh auto zone. दोस्तों, इस चैनल पर आपको electric vehicle news, renewable energy से जुड़े अपडेट के अलावा एक safer vehicle safety standards, global ncap जो क्रैश टेस्ट रेटिंग्स है उससे जुड़े अपडेट भी टाइम टू टाइम आपके साथ शेयर करता रहता हूं, क्योंकि मेरे लिए सेफ्टी सबसे पहले है। अच्छी बिल्ड क्वालिटी कार एक किसी बुरे एक्सीडेंट में आपकी और आपके प्यारी फैमिली की जान बचा सकती है। आप भी कोई नई कार खरीदने की प्लानिंग कर रहे हो तो बिल्कुल ये वीडियो आपके लिए यह पूरी ज़रूर देखिएगा और लगे कि वीडियो आपकी मतलब की है तो इस चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को शेयर एंड लाइक ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, अगर आप शुरू से मेरे चैनल को देख रहे हैं तो कई बार, एक बार नहीं कई बार मैं मारुति सुजुकी को थम्स डाउन कर चुका हूं और वहीं टाटा मोटर्स और महिंद्रा को थम्स अप कर चुका हूं, क्योंकि जो बिल्ड क्वालिटी है उसमें बहुत फ़र्क है। मारुति की बिल्ड क्वालिटी है, टाटा महिंद्रा की बिल्ड क्वालिटी में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। सिर्फ ब्रीज़ा, मारुति सुजुकी के कितने मॉडल है, लेकिन सिर्फ ब्रीज़ा एक ऐसी गाड़ी जिसके पास 4 स्टार global ncap rating है। उसके अलावा तकरीबन सभी गाड़ियों की जो कि जितनी भी आज तक टेस्टिंग हुई है वो फेल हुई है बुरी तरह से। 0 स्कोर, 1 स्कोर, 2 स्कोर, इससे ज़्यादा किसी भी गाड़ी को स्कोर नहीं मिला है। तो हालात है कि मारुति सुजुकी ने अपनी गाड़ियों को टेस्टिंग के लिए भेजना बंद कर दिया है। वो कहते हैं जी हम सिर्फ आरआई सर्टिफिकेट जो रिक्वायरमेंट है वो पूरी करते हैं, हमें इससे ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। मतलब कि वो सेफर गाड़ी नहीं बनाएंगे। आपको सोचना है कि आपको कौन सी गाड़ी खरीदनी है, अनसेफ या सेफ। अब बढ़ते हैं अपडेट की तरफ। दोस्तों, किसी भी गाड़ी को ज़्यादा सेफर बनाने के, ठीक है, एक्सटर्नल की बात को तो बिल्ड क्वालिटी एक मायने रखती है, लेकिन जब हम अंदर की बात करते हैं एक्सीडेंट होने के बाद जो सबसे पहले जो काम आती है वो है एयरबैग। बैग फीचर बहुत बड़ा फ़र्क रखता है सेफ्टी में। जो स्टैंडर्ड है उसके हिसाब से सभी मॉडल्स में, चाहे वो बेसिक मॉडल हो या कोई टॉप एंड मॉडल हो, एज ए स्टैंडर्ड 2 एयरबैग फ्रंट पर देने ही होंगे सभी इंडियन ऑटो मैन्युफैक्चरर्स को। ये स्टैंडर्ड है सभी मॉडल्स के लिए। लेकिन अब आने वाले कुछ महीनों में अक्टूबर से, अक्टूबर 2022 से जो हमारे नितिन गडकरी है, मिनिस्ट्री ऑफ जो मिनिस्टर है रोड एंड ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट के, उन्होंने कंफर्म किया है, मिनिस्ट्री ऑफ इस डिपार्टमेंट ने कंफर्म किया है कि अक्टूबर 2022 के बाद सभी गाड़ियों में एज ए स्टैंडर्ड 2 नहीं बल्कि 6 एयरबैग प्रोवाइड करने होंगे, mandatory होंगे, कंपलसरी होंगे। तो ये सिर्फ 6 एयरबैग रहेंगे, बिल्कुल 2 फ्रंट पर रहेंगे एज इट इज़, उसके अलावा 2 एयरबैग राइट हैंड साइड और 2 bag left side, left hand side पर प्रोवाइड करने होंगे। इसका मतलब है कि अब आप और आपकी फैमिली ज़्यादा सेफ रहेंगे पहले के मुकाबले। ज़रूरी नहीं है कि गाड़ी हमेशा आगे से पीछे से एक्सीडेंट्स हो, साइड से भी इम्पैक्ट आ सकता है, कुछ नहीं सकते क्या रोड कंडीशन बनती है, कुछ नहीं कहा जा सकता। तो ऐसे में पूरी सेफ्टी रहेगी। बिल्कुल ये एक गुड न्यूज़ है। लेकिन अब आप थोड़ा एक आगे एक जो मुद्दा है प्राइस से जुड़ा, वो ये है कि बिल्कुल अब कम से कम अगर हम 4 एयरबैग और ऐड करने हैं तो यहाँ पर कम से कम 50,000 का फ़र्क पड़ेगा। यानी कि सीधी बात है 50,000 गाड़ियाँ महंगी होगी। अभी जो करंट कॉस्ट है एयरबैग की, अगर फ्रंट एयरबैग की बात करूँ तो 5,000 से लेकर 10,000 के बीच में इसका प्राइस आता है, और जो साइड AIRBAGS आते हैं इनका प्राइस और भी ज़्यादा होता है। इन एक्स्ट्रा जो चार AIRBAGS हैं साइड्स के, उसके लिए आपको 50,000 एक्स्ट्रा पे करना होगा। दोस्तों, इसमें कहने की बात नहीं है, चाहे मैं अपनी बात करूँ या आपकी बात करूँ, किसी की बात करूँ, हमारे लिए फैमिली पहले है, पैसा बाद में। फैमिली की जो सेफ्टी है वो हमारी पहली प्रायोरिटी है। अगर हम अब किसी नई गाड़ी के लिए पाँच से दस लाख तक इन्वेस्ट कर रहे हैं तो पचास हज़ार ज़्यादा देने में आई थिंक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अगर आज की डेट में बात करें सबसे ज़्यादा सेफर गाड़ी कौन बना रहा है तो बिल्कुल टाटा मोटर्स। इनकी सिर्फ टियागो और टिगोर है जो फोर स्टार रेटिंग है, बाकी सभी की फाइव स्टार रेटिंग है। चाहे नेक्सन की बात करें, अल्ट्रोज की बात करें जो हाल में ही पंच रिलीज़ हुई है, ये सभी five star crash test rating है इनको global ncap में। तो वहीं हमारे देश की जो नंबर वन, जो अपने आप को नंबर वन कहती है, छाती ठोक ठोक के नंबर वन नंबर वन, उनको आज भी कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है कि वो five star four star rating गाड़ियाँ बनाएं, उनको कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। ये हमें देखना है कि हमने कौन सी गाड़ी खरीदनी है। ऐसा भी नहीं है कि टाटा या महिंद्रा की गाड़ियों की जो डिज़ाइनिंग वो किसी तरह से मारुति की गाड़ियों से कम है या उनकी टेक्नोलॉजी कम है, बल्कि उनसे एक कदम आगे ही है। लास्ट में एक जवाब मुझे आप सबसे चाहिए, क्या आप पचास हज़ार एक्स्ट्रा स्पेंड करोगे इन छः AIRBAGS के लिए, हाँ या ना? तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। धन्यवाद वीडियो को अंत तक देखने के लिए। जय हिंद।